Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो ध्यान दीजिएगा, find six rational numbers between two and three. तो इसको फाइंड करने के लिए हम करेंगे यूज मेथड नंबर थ्री का, जो हमारे R S Aggarwal बुक में दिया हुआ है। तो सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, लेट कर लेंगे, सपोज कर लेंगे, लेट एक्स की वैल्यू जो है वो टू है और वाई की वैल्यू को मान लेंगे हम थ्री। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं क्लियरली कि एक्स क्या है, लेस देन वाई है। और हमारे हमारे पास यहाँ पे एन की वैल्यू क्या होगी, जितना निकालना रहता है वही होता है एन की वैल्यू। तो सिक्स निकालना है आपको रेशनल नंबर्स, तो यहाँ पे हो जाएगा एन इज इक्वल टू सिक्स। और क्लियरली यहाँ पर दिख रहा है कि बिल्कुल x is less than y है। अब करना क्या है, यहाँ पर एक निकालना रहता है एक नंबर डी, और डी ही होता है जो इक्वल पार्ट्स में हम डिवाइड करते हैं, डी इक्वल पार्ट्स में। तो डी हम निकाल लेते हैं यहाँ पर। कैसे निकालते हैं हम यहाँ पे, तो फॉर्मूला होता है वाई में से एक्स को माइनस करते हैं, ठीक है, वाई में से एक्स को माइनस करते हैं और डिवाइड कर देते हैं एन प्लस वन से, एन प्लस वन से। मतलब कि यहाँ पर करेंगे क्या, थ्री में से टू माइनस करेंगे और डिवाइड कर देंगे सिक्स प्लस वन से, मतलब ये आ जाएगा वन अपान सेवन, ठीक है। तो डी हमारा निकल गया वन अपान सेवन। और हम लोग पढ़े हुए हैं कि जो हमें अब डी मिलने पर जो रेशनल नंबर्स होते हैं वो होते हैं x plus d, x plus two d, x plus three d, x plus four d, x plus ऐसे करके सिक्स डी तक ले लेंगे। तो लिख सकते हैं यहाँ पर डायरेक्टली आप कि so the required required six rational numbers between two and three three are, पहला हो जाएगा यहाँ पर फर्स्ट एक्स प्लस डी, ये फर्स्ट है। एक्स कितना है, टू है यहाँ पर, टू में ऐड कर देते हैं हम डी, तो वन अपन सेवन ऐड कर देंगे यहाँ पर, तो मिलेगा हमें क्या, देखिए यहाँ पर अपन वन लेकर के एलसीएम लेंगे तो मिलेगा हमें सेवन, और यहाँ पे वन सेवन जा सेवन होता है, सेवन टू जा फोर्टीन हो जाएगा, फोर्टीन प्लस ये सेवन हो जाएगा सेवन तो वन हो जाएगा, मतलब कि फिफ्टीन अपान सेवन होगा, ठीक है। ये हो गया first rational number between two and three. अब यहाँ पर क्या करेंगे, एक्स प्लस टू डी कर लेंगे, ये आपका सेकेंड है रेशनल नंबर, तो इसमें करेंगे टू में ऐड करेंगे आप two multiplied by one upon seven, है ना। टू डी का मतलब क्या है, two into one upon seven, तो यहाँ सॉल्व करेंगे तो मिलेगा आपको two plus two upon seven. और इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए क्या करना होगा, इसमें मल्टीप्लाई करिए और इसमें ऐड कर दीजिए, बस ऐसे करना होता है। सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन और टू सिक्सटीन, तो लिख देंगे सिक्सटीन अपान सेवन, ठीक है, दो निकल गया हमारा। अब एक्स प्लस थ्री डी निकाल लेंगे तीसरा यहाँ पर, तो two plus three into one upon seven means two plus three upon seven means ये क्या हो जाएगा, यहाँ मल्टीप्लाई करिए और इसमें ऐड कर दीजिए, सेवन टू जा fourteen fourteen and three seventeen. तो आपको एक पैटर्न दिख रहा होगा बिल्कुल, यहाँ से पैटर्न दिख रहा है आपको। देखिए फिफ्टीन अपन सेवन है, सिक्सटीन अपन सेवन हो गया, फिर सेवनटीन अपन सेवन हो रहा है, मतलब कि न्यूमरेटर में एक इंक्रीज हो रहा है हमेशा, ठीक है। तो ऐसे करके आप जो है आंख मूंद करके भी लिख सकते हैं, ठीक है। मतलब कि इसके आगे वाला जो आएगा वो आएगा एटीन अपन सेवन, उसके आगे वाला आएगा नाइनटीन अपन सेवन। तो ये लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं, मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पैटर्न को आप समझ लीजिएगा। टू प्लस यहाँ करना पड़ेगा four into one upon seven, और ये करेंगे तो मिलेगा आपको two plus four upon seven, और सॉल्व करेंगे तो फोर जो सेवन जो फोर्टीन प्लस फोर मतलब एटीन अपन सेवन, क्लियर। अब यहाँ पर निकाल लेंगे एक्स प्लस फाइव डी, और ये निकल जाएगा two plus five upon seven, means मिल जाएगा हमें, अ, ये हो जाएगा सेवन टू फोर्टीन फाइव नाइनटीन अपान सेवन, ठीक है। And the last one x plus six D, और ये हो जाएगा two plus six upon seven, और जब सॉल्व करेंगे तो मिलेगा हमें ट्वेंटी अपान सेवन, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमने कर लिया ट्वेंटी अपान सेवन, तो थोड़ा सा हम इसको ऊपर कर लेते हैं। तो हमने निकाल लिया है six rational numbers between this two numbers. कौन से नंबर्स में? टू और थ्री के बीच में हमने निकाल लिया है सिक्स रेशनल नंबर्स। पहला आपका क्या है? पहला है आपका six, fifteen upon seven, sixteen upon seven is the second one, and third one is seventeen upon seven, eighteen upon seven is the fourth one, and fifth one is nineteen upon seven, and the last one that is sixth one is twenty upon seven. यही आपके आंसर हैं। Okay, thank you so much for watching, bye.